हर सफलता के पीछे रिजेक्शन होता है, ये हम सुनते आ रहे हैं। आपने कोई कई रिजेक्शन देखे हैं लाइफ में, या ज़िंदगी की किताब बहुत ही मतलब सरल थी आपके लिए?
नहीं, सरल कुछ नहीं होता। देखिए, ये तो कर्व है बहुत।
ओके।
तो पहला तो आइडिया लेवल पे रिजेक्शन है भाई। हम हाँ। मुझे याद है कि जब शुरू में हुआ तो एक तो हमें तो कुछ पता नहीं था सोशल सेक्टर का और एनजीओ वगैरह का, तो दुनिया भर के आलतू फालतू बातों के अलावा आ, लोगों ने, जो ज्ञानी ध्यानी लोग थे, उन्होंने ये भी बोला कि भाई कुछ करना है तो ढंग का करो, क्योंकि उनको लगा कि ये कपड़े पे काम करना ढंग का काम नहीं है।
हम्म हम्म।
और हमें लग रहा था कि भाई तीन बेसिक नीड है, रोटी कपड़ा मकान, और कपड़े पे तो काम ही नहीं होता। जबकि कपड़ा देख के आप पहचानते हो कि अमीर है, गरीब है, अपर कास्ट है, लोअर कास्ट है, अनफॉर्चुनेटली लिटरेट, इलिटरेट, सब वही है, विच इज़ सो अनफॉर्चुनेट, है ना।
फर्स्ट विजन तो वहीं से आती है। हाँ। हम्म।
मैं यदि ये वाले कपड़े ना पहना हूँ, है ना, और इसकी जगह एक फटा हुआ पजामा और टी शर्ट पहन के आ जाऊँ, आपका स्टूडियो मुझे घुसने देगा?
<laughs>
नहीं घुसने देगा, है ना, क्योंकि हमारा सारा कनेक्शन उससे है। और आप एम डी जी, एस डी जी सारे डेवलपमेंट के डिक्शनरीज और, और डेटा देख लीजिए या प्रोग्राम देख लीजिए, आपको कपड़ा कहीं इशू ही नहीं मिलेगा, वो इतना इग्नोर्ड है, जबकि बेसिक नीड है।
हम्म हम्म।
तो जब हम उस पर काम शुरू कर रहे थे तो बहुत लोगों का कहना था कि भाई ढंग का काम करो।
फिर ये इग्नोर्ड आइडिया में लोग जुड़ते कैसे गए?
देखिए, आप अपनी, मुझे लगता है आपको अपने आइडिया पर विश्वास होना चाहिए और बिना किसी चीज़ की इस बात की फ़िक्र किए आप, आपको लग रहा है कि कुछ अच्छा इसका होगा, कितना अच्छा होगा क्या होगा हमें भी नहीं पता, क्यों हम, हम ऐसे कैलकुलेट नहीं कर सकते। ये सब business वाले शायद business प्लान बना सकते हो, हमारे, हम तो नहीं कह सकते कि कितना बड़ा सोशल चेंज आएगा, आएगा नहीं आएगा। हाँ, हमें अपने पे भरोसा है कि भाई हम करेंगे, ईमानदारी से करेंगे, भले ही छोटा करें। तो जब आप ईमानदारी से करते रहते हैं किसी काम को, और दूसरा आप लर्निंग मोड में रहते हैं, आप, आप ये देखते हैं कि यदि हम आज कपड़े पर या पानी पर या सड़कों पर, जो भी हम इंफ्रास्ट्रक्चर पे, एनवायरनमेंट पे काम कर रहे हैं, हम लर्निंग मोड में हैं। हम अपने को वाटर एक्सपर्ट नहीं बोल सकते, हम अपने को मेंस्ट्रुअल हाइजीन के एक्सपर्ट नहीं बोल सकते, हम सीख रहे हैं। गांव की जो महिला अपनी ज़िंदगी हम पे खोल के रख देती है और हमको ये बताती है कि मेंसेस के दौरान वो किस दौर से गुजरती है, वो हमारी टीचर है।
हम्म हम्म।
तो मैं तो गांव को अपनी यूनिवर्सिटी मानता हूँ।
तो ये सीखने का तरीका गांव से शुरू हुआ है। कितने गांव तक आप पहुंच पाए हैं अभी तक?
हर साल हज़ारों नए गांव में पहुंचते हैं और डीप रूटेड काम करते हैं। अभी हम 26 स्टेट्स के कुछ हिस्सों में हैं, मतलब छब्बीस स्टेट में काम कर रहे हैं तो बहुत ओवर स्टेटमेंट है, बहुत बड़ा देश है, बट उसके कुछ हिस्सों में काम कर रहे हैं। जैसे उड़ीसा में ही I think करीब 20-22 डिस्ट्रिक्ट में है।
फोनी के टाइम में तो आप बहुत ही काम किए हैं।
हाँ, उड़ीसा में देखिए, to be honest, Orissa Bihar जैसे स्टेट्स में हम लोगों का बने रहना और उसका ऑर्गेनाइजेशन का काम का थोड़े बड़ा होने की एक वजह डिज़ास्टर भी है, क्योंकि बड़ा दुख होता है कि बहुत मुश्किल से लाखों लोग अपनी ज़िंदगी बनाते हैं और सब कुछ जोड़ते हैं और फिर सडनली एक एक कोई नेचुरल डिज़ास्टर आके उसको ख़त्म कर देता है और फिर उनको रीबिल्ड करना पड़ता है।
हम्म। हम्म, हम्म। ख़त्म कर देता है। एग्जैक्टली।
तो हमें हमेशा लगता है कि ठीक है, हम भले ही हमारा छोटा सा ही कंट्रीब्यूशन हो उनकी लाइफ में, बट हम कम से कम जितने भी लोगों के साथ हो सकें हर साल खड़े तो होते हैं।
हम्म। सर, जो रिमोट एरिया है, आप दारिंगबाड़ी में गए हो, आप कंधमाल के बहुत गांव में गए हो, आपकी सोच को वो लोग कैसे एक्सेप्ट करते हैं? हम लोग के समाज में, हम लोग के सोसाइटी में मतलब यही रिचुअल है, यही मानने का है, आप काम करो फिर आपको पूंजी के दौरान पैसा ही मिलता है। आप काम के बदले कपड़े देते हो, आप काम के बदले कुछ सामग्री देते हो, फिर वो लोग उसको कैसे एक्सेप्ट करते हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि हिंदुस्तान के गांव बहुत सिंपल, प्योर लोगों से भरे हुए हैं।
हम्म।
आ, क्योंकि हम लोगों के थोड़े से थॉट प्रोसेसेस शहरों में आके जब हम स्ट्रगल्स करते हैं तो हम बड़े इनसिक्योर हो जाते हैं, तो हमें हम सामने वालों को भी उसी लेंसेज से देखने लगते हैं।
उलझा हुआ है। एग्जैक्टली। हम्म, हम्म।
वो बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारे, बहुत भोले लोग हैं और शायद इसीलिए बहुत सारे लोग अभी भी उसी लेवल पे पॉवर्टी में जूझ रहे हैं, क्योंकि उतने ही भोले लोग हैं वो। आ, दूसरा, आ, बहुत कुछ डिपेंड इस बात पे करता है कि आपकी लैंग्वेज क्या है। आप वहाँ पे जाके क्या कह रहे हो कि आप काम करोगे तो हम सामान देंगे, क्या आप ये लैंग्वेज यूज़ कर रहे हो ये है ना?
कैसे समझाते हैं लोगों को?
तो हमारा तो बहुत सिंपल सा तरीका है। हाँ। हम हम तो लोगों के साथ बैठते हैं, रहते हैं और हम उनसे ये पूछते हैं कि आप हमें बताइए कि इस विलेज के क्या इश्यूज हैं।
ओके।
ये कोई टॉप डाउन अप्रोच नहीं है कि हम यहाँ बैठ के कह दें कि हर गांव में सड़क बनेगी। अरे भाई, नहीं चाहिए उसको सड़क, एक गांव को सड़क नहीं चाहिए, उसको अपना पोखर साफ करना है, वो उसकी प्रायोरिटी है, ज़रूरत के हिसाब से।
हम्म। मतलब ज़रूरत के हिसाब से काम मिलेगा।
तो इसमें डिसीजन मेकिंग लास्ट इंसान के हाथ में आ गई, है ना।
ठीक है। ओके। हम्म।
स्किल उसकी है, रिसोर्सेज उसके हैं, साथ में हम खड़े हैं। हम आपको जाके कह रहे हैं कि भाई मेरे, मुझे तो कुआं खोदना नहीं आता, तुमको आता है, मुझे मैंने तो चूहा का नाम भी नहीं सुना था अपनी लाइफ में, आप मुझे बता रहे हो, आप इसे कर सकते हो, हम आपके साथ खड़े होंगे।
हम्म।
दूसरी प्रॉब्लम ये सारे सामान की है, क्लोथिंग की है, बहुत सारा जो भी हम सामान हैंडल करते हैं, और इसके फिर वही दो तरीके हैं कि हम आपको दें और हम आपके पास आएँ और बोलें, और दूसरा आप अपने गांव के लिए काम करें। हम तो अपने हम तो सड़क पे नहीं चलने वाले हैं, हम उस पोखर की मछली नहीं खाने वाले हैं, आप ही के लिए हो रहा है। तो बहुत बहुत एक्सेप्टेंस है, मतलब हमें डाउट तो नहीं था कभी, बट हम भी शहरों में पले बड़े हैं तो ऑब्वियसली, और हर जगह नई स्ट्रगल शुरू होती है। आप आज नए विलेज में जा रहे हैं तो वो तो एक बिल्कुल ज़ीरो से शुरू करना है आपको, वो डायलॉग ज़ीरो से शुरू करना है।
हम्म, हम्म।
बट बहुत लार्ज स्केल एक्सेप्टेंस है, और लार्ज स्केल एक्सेप्टेंस दो तीन वजह से है, वो सामान की वजह से नहीं है, वो इस वजह से है कि आपने वो इंसान जो है आपने उसको उसकी इज्जत दी, आप स्वाभिमान दी, आपने उसको वैल्यू किया।
हाँ, हाँ। हम्म। स्वाभिमान दी,
आप आप ऊपर से कुछ नहीं थोप रहे हैं कि ऐसा करना है, आप उससे पूछ रहे हैं कि उसकी क्या इश्यूज हैं, उसका सोल्यूशन कैसे होगा, हम लोग साथ बैठ के काम कैसे कर सकते हैं।
तो उसकी सोच को आप प्रायोरिटी दे रहे हो।
एब्सोल्युटली।